हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? आई होप सब बढ़िया होंगे। आपकी पढ़ाई अब वापस से सारी की सारी ट्रैक पर आ चुकी होगी और ट्रैक पर आना अब बहुत जरूरी हो गया है, ठीक है। एग्जाम पोस्टपोन नहीं हुए, इसका झटका तो हमें सबको लगा, बट यहां मैं ये जरूर कहूंगा कि अगर एक बार मान के चलो एग्जाम पोस्टपोन हो भी जाते, कितना मैक्सिमम टाइम मिलता? 20-25 दिन एक्स्ट्रा मिलता। पर यहीं पर अगर आप कंपेयर करो अपने आखिरी एक साल की मेहनत को, लास्ट एक साल में जो तुम पापड़ बेले आए हो, जो तुमने बॉस से छुट्टियां मांगी हैं, जो तुम क्लाइंट प्लेस से थोड़ा जल्दी आने की कोशिश कर रहे हो ताकि तुम अपने लेक्चर्स को कंप्लीट कर सको, तुम अपना रिवीजन स्टार्ट कर सको, वो भी तो तुम्हारी मेहनत है। तो यार हम हम लोग ना कभी कभार कई बार ऐसा होता है कि हम इतना नेगेटिव हो जाते हैं कि हम पॉजिटिव साइड को देखना ही नहीं चाहते या देखना ही मतलब भूल जाते हैं पॉजिटिव साइड को देखने से। सो, मैं बस यही कहूंगा कि you have to be positive because you don't have any other choice. और यार ये आईसीएआई है, आईसीएआई हमेशा से अनप्रेडिक्टेबल रहा है। हमें गालियां नहीं देनी है, बट हमें ये मान के चलना है कि यार ये पहली बार तो हुआ नहीं है जो आईसीएआई ने हमारे साथ ऐसा कुछ किया है। ऐसे छोटे मोटे सरप्राइजेस और ऐसे छोटे मोटी चीजें तो हमारे साथ होती रहती हैं। सो उठ जाओ, खड़े हो जाओ और अब ये सोचो कि अगले 30-35 दिनों को तुम्हें कितना बेस्ट यूटिलाइज करना है। ठीक है, ठीक है ना। पहले 10 घंटे का सोचा था पढ़ेंगे, तो अब 12 घंटे 13 घंटे पढ़ेंगे। और वैसे भी मैं आपको बता दूं, सबको नहीं बोल रहा हूं बट बुरा मत मानिएगा, अगर एग्जाम पोस्टपोन होते तो शायद तुम्हारे प्लान्स थे कि चलो यार होली अच्छे से मना लेंगे, ठीक है ना। तुम्हारे प्लान्स थे कि अरे यार चलो गांव गांव से होके आ जाएंगे, घर से होके आ जाएंगे। तुम्हारे प्लान्स थे कि चलो ठीक है थोड़ा थोड़ा हफ्ता भर रिलैक्स कर लेंगे। तो 20-25 दिन में से हफ्ता भर तो वो माइनस कर लो कि तो फिर बचा ही क्या। इससे बेटर है कि हम अपने 2-3 घंटे एक्स्ट्रा बढ़ा लें। बस इतना ही कहना चाहूंगा, ज्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। इंपॉर्टेंट है यहां पर इस वीडियो में मैं क्या बताने आया हूं। इस वीडियो को मैं दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा हूं। सबसे पहले कंप्लीट स्ट्रेटेजी, अगर आपका सिंगल ग्रुप है तो क्या होना चाहिए, अगर आपके बोथ ग्रुप्स आपको प्लान कर रहे हो तो आपको अभी क्या सोचना चाहिए, आपको क्या करना चाहिए। वीडियो पूरा एंड तक दिखेगा, हो सकता है पूरा तो नहीं पर कुछ बातें आपके बहुत काम किया जाए, ठीक है। और दूसरा पार्ट होगा इस वीडियो का, fr को कैसे कंप्लीट करना है with in eight to nine days. FR का मैं पूरा प्लानर आपके साथ शेयर कर रहा हूं और ये जो पर्टिकुलर प्लानर है ये मेरे Telegram पे भी मैंने डाल दिया है इसका लिंक, और डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका लिंक दे रहा हूं Telegram का, वो ज्वाइन करके आप ऐसा ऐसा fr प्लानर ले लीजिएगा। तो पूरा वीडियो देखिएगा, है ना, और लास्ट में अगर अच्छा लगे तो आप लाइक कर सकते हो, ठीक है। चलिए, सो मई 24 स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। अभी हमारे पास लगभग लगभग 35 डेज है, 30 से 35 डेज में हमारा क्या होना चाहिए। अगर आप पहले दिन से ही सिंगल ग्रुप प्लान कर रहे थे, मई 24 में आपका सिंगल ग्रुप है और स्टिल अभी अगर आपके बैकलॉग्स चल रहे हैं तो बस इतना कोशिश करिए कि आप 3 अप्रैल तक अपने बैकलॉग कंप्लीट कर लीजिए। 3 अप्रैल के बाद भी आपके पास 29-30 दिन मतलब 30 डेज के आसपास टाइम बचेगा और आपके पास सिर्फ 3 सब्जेक्ट है। यार इससे एक चीज और याद आई, अपन पोस्टपोन पोस्टपोन कर, कर रहे हैं, अपन पोस्टपोन पोस्टपोन खेल रहे हैं। भाई पहले 8 सब्जेक्ट हुआ करते थे, अब तो 6 सब्जेक्ट है यार, है ना। हो सकता है आईसीएआई के मन में अपना वाला गुस्सा हो कि यार बच्चों के लिए हमने 6 सब्जेक्ट कर लिए, बच्चे आज भी पोस्टपोन पोस्टपोन कर रहे हैं। I just have a thought, प्लीज बस मेरा ये समझने की कोशिश करिए कि जितना पॉजिटिव सोचोगे ना उतना पढ़ाई पर ध्यान लगा पाओगे। तुम्हारे पास सिर्फ तीन सब्जेक्ट है, सिंगल ग्रुप वाले बच्चे हो तुम लोग, तीन सब्जेक्ट है, तीनों सब्जेक्ट को अगर तुम दस दस दिन भी देते हो ना आसानी से तुम निपटा लोगे, ठीक है। मैं ज्यादा ग्रुप वन वालों पे बात नहीं करूंगा बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि ग्रुप वन वाले जो बच्चे हैं वो डिस्टर्ब नहीं हुए होंगे एग्जाम पोस्टपोन ना होने से। I personally feel this kind of thing, but अगर स्टिल दे आर कंफ्यूज, मैं आपको कहता हूं कि you have sufficient thirty days after completing your backlog. और अगर ढंग से तुमने दस दस दिन भी प्लान किए along with the writing practice and practice of questions, आराम से तुम निकाल लोगे। अपने ऊपर भरोसा रखो, पिछले एक डेढ़ साल की जो तुमने मेहनत की है उस पर भरोसा रखो, ठीक है। अभी तुम लोग जो सिंगल ग्रुप वाले हो वो भी बने रहो क्योंकि आगे अभी कुछ और स्ट्रेटेजी आने वाली है। अब बात करते हैं बोथ ग्रुप वालों की। तो बोथ ग्रुप में मैं ये मान के चल सकता हूं कि कुछ बच्चों के बैकलॉग वगैरह बचे होंगे, कुछ अभी चैप्टर्स वगैरह बचे होंगे डीटी में, fr में, एएफएम में, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अगर बैकलॉग होगा तो क्या। देखो बेटा, अगर तुम लोगों का मेजर पार्ट बैकलॉग है, मेजर पार्ट मतलब अप्रॉक्स थर्टी फोर्टी परसेंट का बैकलॉग है, थर्टी फोर्टी परसेंट तक का पोर्शन तुमने देखा ही नहीं है किसी सब्जेक्ट का, किसी एक सब्जेक्ट को तुमने थर्टी फोर्टी परसेंट तो आज तक नहीं देखा, या एक दो सब्जेक्ट मिलाकर थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक है। Guys I don't I don't I won't be मतलब uh, मैं शाय नहीं हूंगा, मुझे बोलना चाहिए, आपको ना एक ग्रुप का सोचना पड़ेगा, है ना। मतलब मैं uh, ऐसा नहीं होगा कि मैं आपके मुंह पे बहुत ज्यादा बिल्कुल आपका वो बनूं कि अरे हाँ हाँ तुम कर लोगे, नहीं यार, सच्चाई इस बात की है कि तुम्हारा पेंडिंग है पार्ट, तुम्हें सोचना पड़ेगा किसी सिंगल ग्रुप का। अब वो तुम कौन सा ग्रुप सोचते हो वो तुम्हें डिसाइड करना है, तुम्हारा कौन सा ग्रुप ज्यादा स्ट्रांग है, पर तुम्हें सिंगल ग्रुप का सोचना चाहिए। अब आते हैं ऑलमोस्ट ओवर, मतलब कुछ एक दो टॉपिक ही बचे हैं छोटे मोटे, बाकी लगभग लगभग ओवर है। ऑलमोस्ट ओवर को हम यही बोलेंगे कि पांच दस परसेंट बचा हुआ है, वो हो जाएगा, साथ साथ वो रिवीजन से भी हो जाएगा। तो तुम लोग ना सबसे पहले पांच से छह दिन में कंप्लीट करो। तुम लोग सबसे पहले फाइव टू सिक्स डेज में इसको कंप्लीट करो और फिर ये चीज फॉलो करो। ये चीज फॉलो मतलब वो जिनका बैकलॉग नहीं है, जो उनको मैं अभी जो बताऊंगा वैसा ही सेम टू सेम तुम लोगों को फॉलो करना है। तो बस कोशिश करो पांच से छह दिन में ना लग के, भले दिन में पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ना पड़े, लग के खत्म करो यार। और कोशिश करके जिन जिनका बैकलॉग बचा हुआ है, अगर रेगुलर लेक्चर्स बचे हुए हैं तो उसका कुछ शॉर्टकट निकालो, यूट्यूब से ही डायरेक्टली कर लो रिस्पेक्टिव फैकल्टी के, बट कुछ शॉर्टकट निकालिए। अब आते हैं कि मान लो तुमने पांच छह दिन में अपना बैकलॉग कंप्लीट कर लिया, या मान लो तुम्हारा कोई बैकलॉग नहीं है, अब तुम्हें अपने 35 डेज को कैसे यूटिलाइज करना है। 35 से आ, मतलब 35 40 डेज है तो वो कैसे यूटिलाइज करना है। गाइस सिंपल सा फंडा है, दोनों ग्रुप तुम दे रहे हो ना, तो मैं आपको बोलूंगा आप पीछे से चलना शुरू करो। पीछे से चलना शुरू करो मतलब ग्रुप टू, ग्रुप टू में कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, आपका डीटी आता है, आपका आईडीटी आता है और पेपर नंबर सिक्स आता है, ठीक है। तो क्योंकि अभी अगर मैं मैं दोनों ग्रुप दे रहा हूं, मुझे दोनों ग्रुप के लिए सेम सेंस रखना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोल सकता यार ग्रुप वन ऊपर है ग्रुप टू नीचे है। भाई दे रहे हो ना दोनों ग्रुप, तो दोनों ग्रुप को अच्छे से इंपॉर्टेंस दो। मैं आपको बोलता हूं कि यार आप ऐसा कर सकते हो कि आप आ, सबसे पहले आप डीटी, मतलब ये सीक्वेंस जरूरी नहीं कि आपको ऐसा ही सीक्वेंस करना पड़े, but I would suggest you कि you can start with either DT और आईडीटी। कितने दिन देने चाहिए आपको? लगभग पांच से छह दिन डीटी को देने चाहिए और लगभग चार एक दिन आपको आईडीटी को देने चाहिए। आप बोलोगे सर चार दिन क्यों दें? बेटा एग्जाम में आईडीटी को तीन छुट्टियां हैं, है ना, तो अगर तुम आईडीटी को एक आध दिन कम भी दोगे ना तो चलेगा, बिकॉज आईडीटी में छुट्टियां हैं तुम्हारे पास अच्छी खासी, ठीक है।
तुम ये मत सोचना कि सर मैं ना तीन जो छुट्टियां हैं उनमें से एक छुट्टी को यूटिलाइज करूंगा पेपर नंबर सिक्स के लिए, वो अच्छी बात है, वो तब की तब है, बट पेपर नंबर सिक्स के लिए तुम्हें अभी से ही कम से कम पांच दिन निकालने पड़ेंगे। सर पेपर नंबर सिक्स के लिए हम कैसे निकालें टाइम? सबसे पहले देखो तुमने डीटी कवर कर लिया छह दिन के अंदर, फिर तुमने चार दिन के अंदर आईडीटी कवर कर लिया। आईडीटी अगर तुम्हारा सत्तर परसेंट पोर्शन भी हो जाए चार दिनों में, बॉदर मत करना, बाकी तीस परसेंट पोर्शन तुम्हारा वो तीन छुट्टियों में हो जाएगा और बाकी का सत्तर परसेंट भी रिवाइज हो जाएगा। और वो वो पोर्शन आईडीटी का पहले करो जो तुम अगर बाद में रिफर नहीं भी करोगे तो चलेगा, ठीक है। अब पेपर नंबर सिक्स के लिए तुम्हें चार से पांच दिन तो निकालना पड़ेगा। पेपर नंबर सिक्स के लिए मेरा क्या गाइडेंस है वो सुनिए, जिस हिसाब से मुझे समझ में आ रहा है। एक तो मैं आपको बताऊं, ज्यादा स्टडी मैंने नहीं किया है, पर अगर fr की बात करूं तो Ind AS one one five business combination consolidation, ठीक है ना, Ind AS one one five business combination consolidation, JV associate, ठीक है, और इसके अलावा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, वो भी मुझे लगता है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट भी कम। मुझे ऐसा लगता है कि केस स्टडीज के अंदर आईबीएस पेपर सिक्स में इन चीजों पर फोकस ज्यादा रह सकता है, इन पर्टिकुलर चीजों पर फोकस ज्यादा रहेगा। इसके अलावा जैसे थ्योरेटिकल टॉपिक्स होते हैं ना, Ind AS twenty four related party transactions, ठीक है ना, उसके अलावा आपका रहेगा जैसे सेगमेंट रिपोर्टिंग वन जीरो एट, ठीक है, वन जीरो एट का सेगमेंट रिपोर्टिंग हो सकता है। इसके अलावा इंड एएस एट हो गया, इंड एएस टेन हो गया। मुझे लगता है इन चीजों पर कुछ फोकस ज्यादा हो सकता है, पर प्राइमरी फोकस रह सकता है one one five business combination consolidation JV associate का, ऐसा मुझे लग रहा है। अब पेपर नंबर सिक्स की तैयारी कैसे की जाएगी? पेपर नंबर सिक्स में तो यार लॉ भी पूछ रहे हैं, पेपर नंबर सिक्स में तो यार वो एससीएमपी का पार्ट पूछ रहे हैं। जितना मैंने सुना है, बाकी टीचर्स के भी मैंने कुछ वीडियोस देखे हैं, सभी अच्छे टीचर्स हैं, तो मेरे मेरे को जितना समझ में आया है केस स्टडी के अंदर लॉ पर फोकस है, डीटी पर भी फोकस है, उधर कॉस्टिंग वाला जो पार्ट है एससीएमपी शायद उस पर भी फोकस है। मैं गलत हो सकता हूं, पर मेरा जो अनुमान है इन तीन चीजों पर फोकस ज्यादा है। एससीएमपी वाला सब्जेक्ट जो हुआ करता था कॉस्टिंग, दूसरा लॉ और तीसरा DT. If I am not wrong इन तीन पर फोकस ज्यादा है। कम फोकस है fr, कम फोकस है आईडीटी और कम फोकस है आ, क्या बोलते हैं बाकी का बच्चा एएफएम। आईडीटी पर भी शायद थोड़ा बहुत कंपैरेटिवली ज्यादा ही होगा fr से। तो तुम्हें क्या करना चाहिए, देखो तुम्हें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि यार तुमने मैक्सिमम सब्जेक्ट पढ़ रखे हैं, पांचों के पांचों सब्जेक्ट पढ़ रखे हैं। हाँ, ऑडिट पर भी फोकस अच्छा खासा है। तो तुम्हें क्या करना चाहिए, कोई भी ऐसा फैकल्टी ढूंढो जिसकी लॉ की किताब आती हो, पतली किताब, बिल्कुल ही तुम पतली कोई किताब लॉ की आती हो अगर उन्होंने तैयार की हो, और दूसरा एससीएमपी की भी कोई अगर किताब आती हो। अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें पेपर नंबर सिक्स के तैयारी करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि क्या इंस्टीट्यूट ने जो केस स्टडीज डाइजेस्ट डाइजेस्ट दिया हुआ है, या फिर कोई ऐसा फैकल्टी है जिन्होंने केस स्टडी स्पेशली बुकलेट तुम्हें प्रोवाइड की हुई है, पर्टिकुलर केस स्टडी बुकलेट अगर वो तुम्हें प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें पंद्रह बीस पच्चीस तीस केस स्टडीज हैं, तो वो केस स्टडी सामने रखो, और लॉ की किताब होनी चाहिए तुम्हारे पास, और एससीएमपी की किताब होनी चाहिए, बाकी तो किताबें तुम्हारे पास ऑलरेडी है।
एक एक केस स्टडी रेफर करते जाओ और अपनी समरी बनाते जाओ, अपनी समरी बनाते जाओ। समरी बना के क्या होगा ना, तुम्हारा कम से कम तुम्हारा लॉ और एससीएमपी तैयार हो जाएगा। क्योंकि अभी सबसे बड़ा पॉइंट यह है कि पेपर नंबर सिक्स के लिए हमारा लॉ और एससीएमपी तो तैयार ही नहीं है, तो उनको शॉर्ट में समरी बनाते जाना। और वो इमीडिएटली अगर हो सके तो वो पतली किताब किसी भी अगर फैकल्टी की कोई समरी बुक आती हो लॉ में और एससीएमपी में, तो वो जल्दी से जल्दी मंगवा लो और उसके साथ साथ बाकी के सारे के सारे पेपर नंबर सिक्स के केस स्टडी डाइजेस्ट पढ़ के जाओ। हो सकता है कुछ भी ना पूछा जाए उन केसेस में से, पर एटलीस्ट तुम अपनी समरी बना के जाओगे तो एटलीस्ट तुम आ, क्या बोलते हैं, फैमिलियर हो पाओगे। मैं इतना ही कहूंगा कि पांच दिन तुम्हें इस तरीके से इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अब तुम ये जो है पांच दिन, हो सकता है तुम ये भी कर सकते हो कि यार तुमने लगभग आठ घंटे का डीटी कर लिया और दो तीन घंटे तुमने केस स्टडी पर ध्यान दे दिया, ये भी कर सकते हो, क्योंकि पूरा दिन भर पेपर नंबर सिक्स को देना टाइम मुझे लगता है वर्थ इट नहीं है। तो what you can do, you can you can spend your eight to nine hours for DT IDT वाला सब्जेक्ट और other subject and three three hours daily for paper number six, ये ये बेटर रहेगा। हेयर मैंने पांच दिन लिखे हैं, इसका मतलब ये हुआ कि पांच मल्टीप्लाई बाय दस, पचास घंटे आपको फिफ्टी डेज दे रहे हैं, ठीक है। चलिए अब आपका तीन सब्जेक्ट ये हो चुके हैं यहां पर, मतलब ये आप पेपर नंबर सिक्स थोड़ा थोड़ा करते जा रहे हो, रोज दो तीन घंटे एक एक दो दो केसेस पढ़ के, और बाकी आपने लगभग लगभग दस दिनों के अंदर आपने बाकी के दस बचे हुए दिनों में आपने डीटी आईडीटी निपटा लिया। अब ये तो हो गया आपका खत्म यहां तक, ठीक है ना। अब आपके पास आता है ग्रुप वन, क्योंकि ग्रुप टू की तैयारी यहां तक खत्म, आपकी खत्म हो गई है। अब आपको ग्रुप टू आना है, तो ग्रुप टू में आप सबसे पहले ऑडिट को टाइम दो। अब आप बोलोगे सर आपने ऑडिट को टाइम क्यों कम दिया है? मैंने ऑडिट को टाइम आपको इसलिए कम दिया है क्योंकि ऑडिट में भी तीन दिन की छुट्टियां हैं। मैं तो बोलूंगा कि अगर ऑडिट को भी तो अगर तुम पांच दिन भी देते हो तो भी चलेगा। अरे मेरी बात समझ में कि नहीं? तो ऑडिट को तुमने पांच दिन दे दिए, यहां पर अगर थोड़ा सा अगर हल्का सा रिवाइज कर ले तो अगर ऑडिट को तुम यहां पर पांच दिन दे दो और एएफ को एएफएम को तुम अगर आठ दिन दे दो तो भी चलेगा, ठीक है। मैं पांच दिन बोल रहा हूं मतलब पचास घंटे, considering ten effective hours other than तुम पेपर नंबर सिक्स को टाइम दे रहे हो, तुम बाकी कुछ चीजों को टाइम दे रहे हो, मतलब मैं नंबर ऑफ आवर्स के हिसाब से बात कर रहा हूं। एएफएम को तुम आठ दिन दे दो, मुझे जितना पता है एएफएम के लिए आठ दिन सफिशिएंट होते हैं। अगर किसी का एएफएम बहुत ही ज्यादा खराब है तो एक अलग बात है, ठीक है। और लास्ट में तुम उठाओगे fr. अब fr को तुम दोगे लगभग लगभग जो भी रिमेनिंग तुम्हारे पास रिमेनिंग डेज बचेंगे, रेस्ट ऑफ द डेज जो तुम्हारे पास बचेंगे वो तुम्हें fr को देने हैं। अब rest rest of the days तुम्हारे पास बचेंगे आठ से दस दिन। आठ से दस दिनों का तुम्हें स्ट्रेटेजी fr का बनाना है। तुम ये भी कर सकते हो कि तुम एक पूरा पूरा सब्जेक्ट दिन भर में आठ घंटे चलाओ और थोड़ा थोड़ा पेपर नंबर सिक्स का या फिर थोड़ा थोड़ा ऑडिट का या थोड़ा थोड़ा fr का, मतलब ग्रुप टू को आठ घंटे स्टार्टिंग में देने के बाद ग्रुप वन को थोड़ा थोड़ा टाइम दो। पर बेटर रहेगा कि पेपर सिक्स को अभी से ही शुरू कर लो अपनी तैयारी के साथ, ठीक है। अब आते हैं, आ, ये वाली चीजें हो गई तुम्हारी नंबर ऑफ डेज को तुम्हें कैसे अलॉट करना चाहिए। मैं तुम्हें पेपर नंबर जो वन है fr उसकी भी तुम्हें अभी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, पूरा मैं कंप्लीट प्लानर लेके आया हूं। अब तुम्हें क्या करना है, सबसे पहले सर आईसीएआई के एमसीक्यूज बीओएस वाले भाई साहब करके ही जाना, कुछ भी हो जाए, ठीक है। अगर एक्स्ट्रा एमसीक्यू आपको कोई फैकल्टी प्रोवाइड कर रहा है आपके रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में, जैसे मैंने fr में केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज दिए हैं, 45 से 50 केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज दिए हैं, अगर कुछ रेफर कर सकते हो तो करके जाना। हालांकि मैं कुछ सिलेक्टेड केस सिनेरियोज पर वीडियोस जरूर बना के अप्रैल में दूंगा।
आरटीपी एमटीपी बिल्कुल मत छोड़ना, बिल्कुल मत। और पहले तो ना पैटर्न एमटीपी में से देख के रखना कि क्या पैटर्न है, ताकि तुम तैयार होके जाओ। अब आरटीपी एमटीपी हर चैप्टर के साथ साथ उसका क्वेश्चन करते जाओगे तो बेटर रहेगा, मालूम ही नहीं चलेगा कि तुम्हारा आरटीपी एमटीपी हो गया। लास्ट के लिए मत रखना अगर कोशिश हो सके तो। जब तुम ये सब करते जाओगे ना तो तुम्हें ना मेयर रीडिंग नहीं करनी है, याद रखना। सिर्फ बस बस देखते रहे, हाँ इतना है, हाँ मैंने रीड कर लिया। ना ही तुम्हें मगअप करना है, ना ही तुम्हें मेयर रीडिंग करनी है। तुम्हें रीडिंग के साथ साथ अगर कोई वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है जैसे fr हो गया, एएफएम हो गया, तुम्हें ना हर टॉपिक के एक दो एक दो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन बड़ा है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बड़ा है, तो उसमें मैं जरूर कहूंगा कि छह सात छह सात क्वेश्चन बनते हैं। बट बाकी क्वेश्चंस, बाकी टॉपिक्स के अंदर जो बड़े बड़े नहीं है, मीडियोकर है, उनमें एक दो एक दो क्वेश्चंस की ना तुम्हें राइटिंग सॉल्विंग करनी पड़ेगी। भले तुम फिर उसको रफ में सॉल्विंग करो, पर you have to do this, आपको सॉल्विंग करनी ही पड़ेगी, ठीक है। और जो थ्योरी टॉपिक्स है ना, मैं पता है क्या करता था अपने टाइम में, जैसे ऑडिट ना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था सब्जेक्ट, ऑडिट सबसे बुरा लगता था, और उस टाइम पे इसका करके हुआ करता था। तो मैं क्या करता था, मैं जितना भी ऑडिट पढ़ता था ना तो मैं मगअप नहीं करता था, मैं एक सिंपल सी अच्छी सी रीडिंग लगाता था और उसमें जो भी कीवर्ड्स होते थे उनको ध्यान में रखते हुए शॉर्ट समरी बनाता था। शॉर्ट शॉर्ट समरी, भले रफ में बनाओ, वो, वो फिर चार्ट फॉर्म में बनाओ, ट्री एनालिसिस करके बनाओ, या फिर पॉइंटर फॉर्म में बनाओ, जैसा मुझे समझ में आता था उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं उसकी शॉर्ट समरी बना देता था, one pager two pager summary. और वो one pager two pager, pager summary मुझे कई बार एग्जाम टाइम में काम आती थी, और वो समरी बना के मुझे कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं बढ़ जाता था कि हाँ यार चलो मेरा इतना पोर्शन तो हो गया अच्छे से, मैं कुछ तो लिख के आऊंगा। तो ये हो सकता है कि आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको थ्योरी अच्छा नहीं लगता है, तो वो इस चीज को फॉलो कर सकते हैं, शॉर्ट समरी जिसमें कीवर्ड्स को वो यूज करें, ऐसा कर सकते हैं। बस इतनी सी कोशिश करना कि यार किसी टॉपिक को छोड़ना मत, कोशिश करके यार ना एबीसी एनालिसिस के चक्कर में मत पड़ना। मतलब ए बी सी जो कैटेगरी होती है ना, मैं आपको सच बताऊं, ये ना इसमें कोई, इसमें ना बहुत बड़ा झोल है, स्कैम है ये एबीसी। हालांकि मैं खुद ही बोलता हूं, मैंने भी कई बार दिया है, हो सकता है शायद मुझे भी आना पड़े, शायद दस पंद्रह दिन बाद वापस से एबीसी एनालिसिस लेके भी आऊं, बट सच बता रहा हूं, इसके भरोसे मत रहना, बिल्कुल भी इसके भरोसे मत रहना, आपको सब करके जाना है। और बल्कि अभी मैं जब आपको fr का जो प्लानर बताऊंगा ना, उसमें आपको रियलाइज होगा कि मैंने हर टॉपिक को इंपॉर्टेंस दिया है, बताऊंगा मैं आपको। तो कोई भी टॉपिक छोड़ने की कोशिश एटलीस्ट मत करना, ठीक है। यहां तक समझ में आ गई। चलिए अब ये हो गया हमारा पूरा fr का स्ट्रेटेजी, हमें कैसे करना है। अब हम बात करते हैं बेटा fr के प्लानर की। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, fr का जो प्लानर है, ये प्लानर आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Telegram लिंक को ज्वाइन करके मेरे चैनल में आपको मिल जाएगा। देखो सिंपल सा है, आपको ये प्लानर चाहिए ना, Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, बाद में Telegram ग्रुप को लीव कर देना, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, तो एग्जाम के बाद लीव कर देना। मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि मैं जो भी चीजें शेयर करता हूं तो वो एक जगह पे शेयर करता हूं, ताकि एक जगह पे ही वो रहेगा तो कॉमन रहेगा, तो बच्चे वहीं से ले लेंगे। तो आपको मेरे Telegram चैनल में जाना है और वहां पे आपको पिन कमेंट मिल जाएगा, आराम से आप देख सकते हो, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा, आपको करना क्या है। मैंने ना एक सीक्वेंस डिसाइड किया है कि आपको पहले कौन सा उठाना है, सेकंड कौन सा उठाना है। अच्छा, ये जो वन और टू है ना, ये डे वन डे टू नहीं है, ये सीक्वेंस है। बेसिकली ये क्या है, ये सीक्वेंस है, ये डे वन डे टू नहीं है।
अब क्यों नहीं है मैं बता के चल रहा हूं। अब मैं मान के चल रहा हूं कि तुम्हारा बैकलॉग कुछ भी नहीं है और तुम्हें स्टार्ट करना है। अब सुनना ध्यान से, यहां पर दो प्रकार के बच्चे होंगे। पहला जो फ्रेशर्स होंगे, जो पहली बार अपना मई 24 में अटेम्प्ट दे रहे हैं, और दूसरा जो पहले एग्जाम दे चुके हैं पर अनफॉर्चुनेट उनका नहीं, नहीं हुआ। दोनों के लिए कॉमन सलाह, कॉमन सजेशन। मोस्टली क्या करते हैं बच्चे, मोस्टली बच्चे असेट बेस्ड कैटेगरी से स्टार्ट करते हैं। इंडिया 16 करना शुरू किया, 38, 42, और पता है स्टार्टिंग यहां से की जाती है। ये इजी है, ये, ये हो जाता है जल्दी। शुरू शुरू में जब हम कोई भी सब्जेक्ट की रिवीजन स्टार्ट करते हैं तो हमारा जोश बहुत जबरदस्त होता है, बहुत एनर्जी होती है। Utilize, channelize your energy in the big topics, not in the very easy topics और the topics where you are already pro. मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं, इससे दो गलतियां होती हैं। जब हम ये शुरू करते हैं ना, तो जब तक हमारा 50% पोर्शन होता है तब तक आते आते या तो हमारा बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन जैसा टॉपिक बच जाता है, या तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट बच जाता है और 115 बच जाता है। फिर हमारी एनर्जी आधी हो जाती है, फिर लगता है यार उसमें भी हम ना शॉर्टकट ढूंढना शुरू करते हैं। और दूसरा, आखिरी तक आते आते हम मिसलेनियस टॉपिक्स को ध्यान नहीं देते हैं। ये फैक्ट है। अगर तुम्हें लगता है कि ये बात सच है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। अब ये चीज ना हो इसके लिए मैंने क्या किया है, मैंने जो बीच, जो छोटे छोटे बीच बीच जो सी कैटेगरी, तुम्हारी भाषा में जो सी कैटेगरी टॉपिक होते हैं ना, मिसलेनियस टाइप के, थ्योरेटिकल टाइप के, उनको ना मैंने बीच बीच में जोड़ा है। जैसे सबसे पहले मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि पहले फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट खत्म कर दो। तुम्हारे सामने नंबर ऑफ आवर्स लिखे हुए हैं, तुम इसमें अपने तरीके से प्लस माइनस कर सकते हो, वो डिपेंड करता है। मैंने एक एवरेज स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए ये बनाया है, चाहे वो पहली बार एग्जाम दे रहा है चाहे वो सब्सिक्वेंट दे रहा है। तो सबसे तुम्हें फाइने-, पहले फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट करना है। देखो करना तो तुम्हें सब कुछ है, तो तुम पहले क्या बाद में क्या, पर ऐसा होना चाहिए कि जिससे हो सब कुछ जाए। तो सबसे पहले तुम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कवर करो। जैसे ही तुम्हारा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो जाएगा, तुम्हारा एक अच्छा खासा बड़ा टॉपिक हो जाएगा, कम से कम 15-20 मार्क का। फिर तुम छोटे छोटे टॉपिक पे अटैक करोगे सिर्फ 6 घंटे के अंदर। हाँ, जो टॉपिक हम ऑलमोस्ट ये सोचते हैं कि यार लास्ट में करेंगे, मैं सच बता रहा हूं, कसम से बोल रहा हूं, लास्ट में तुम लोगों के पास टाइम नहीं बचेगा और तुम कुछ ना कुछ तो चुंगी मारोगे। तो इसीलिए मैंने क्या किया, मैंने बीच बीच में ऐसे टॉपिक जोड़े, जोड़े हैं। कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क कर लिया, इंड एएस 1 कर लिया, इंड एएस 1 के साथ शेड्यूल 3 में लिखना भूल गया था तो शेड्यूल 3 तुमने साथ में कर लिया। फिर ये सब रिलेटेड है, conceptual framework, Ind AS 1, 34, 7, ये सब फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड है। तुमने इन सबको इकट्ठा कर लिया, रिस्पेक्टिव इनके क्वेश्चन बैंक उठाई, जो भी तुम्हारे पास क्वेश्चन बैंक है, मेरी वाली है, किसी और फैकल्टी की है, रिस्पेक्टिव तुमने क्वेश्चंस उठाए और साथ साथ कर दिए। मैंने मस्ट डू क्वेश्चंस ऑलरेडी दे रखे हैं, चाहे मेरे स्टूडेंट हो चाहे मेरे स्टूडेंट ना हो, मस्ट डू क्वेश्चंस लगभग लगभग 200 क्वेश्चन है पूरे सिलेबस के, आप साथ साथ रेफर कर सकते हो। जहां आपको समझ ही नहीं आ रहा कि यार मैं इनके लिए कौन से कौन से क्वेश्चन रेफर करूं, जो मैंने आपको क्वेश्चन दिए वो रेफर करके जाना। अब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो गया, फिर तुम्हारे ये छोटे टॉपिक्स हो गए, वापस से बड़ा टॉपिक उठाना है, वापस से बड़ा टॉपिक उठाएंगे ये वाला, जिसमें अपन शुरुआत करेंगे इंड एएस 27 से, फिर आपका वो तो एक घंटे के अंदर हो जाएगा। मैंने रिस्पेक्टिव नंबर ऑफ आवर्स भी लिखे हैं, लगभग लगभग 13 घंटे में तुम्हारा ये पूरा का पूरा पार्ट हो जाएगा, जिसमें business combination, consolidation, JV, associate, Ind AS 27, ये सब कवर हो जाएगा 13 घंटे में। और मैंने कहा था कि बिजनेस कॉम्बिनेशन, कंसोलिडेशन और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट करते वक्त थोड़ी सी सॉल्विंग होनी चाहिए तुम्हारी, ज्यादा सॉल्विंग होनी चाहिए, याद रखना।
ज्यादा मतलब छह सात क्वेश्चंस की सॉल्विंग होनी चाहिए। मस्ट डू क्वेश्चन सब में अवेलेबल है, देख लेना। अब ये बड़ा टॉपिक हो गया, तेरह घंटे का हो गया। उसके बाद आपका अगेन छोटा टॉपिक, वापस से छोटा टॉपिक, एक टॉपिक बड़ा, एक टॉपिक छोटा, एक टॉपिक बड़ा, एक कुछ पोर्शन बड़ा, कुछ पोर्शन छोटा। अब इंडिया 24, 37, 41, ये वही टॉपिक्स हैं जो कहीं ना कहीं नेग्लेक्ट होते हैं। तुम समझ सकते हो इस चीज को, ये नेग्लेक्टेड टॉपिक्स हैं बेटा, है ना। तो इनको हमें नेग्लेक्ट अब तो नहीं करना है, लास्ट रिवीजन है, तो ये वापस से तुम्हें बस छह घंटे का टाइम है, छह घंटे में अंदर में तुम्हें ये सब देख के जाने। 108 को बहुत अच्छे से देख के जाना, स्पेशली जो उसकी रिपोर्ट्स बनती हैं, क्योंकि पिछली बार एग्जाम में रिपोर्ट वाला आया था, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये चीज पर ध्यान आपको रखना है, छोटा सा आपने कर दिया। फिर आपको उठाना है बड़ा टॉपिक। अब आपका बड़ा टॉपिक लगभग लगभग एक ही बचा है, क्योंकि फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट तुम्हें तकलीफ होती है वो तुमने कर लिया, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन तकलीफ होती है वो कर लिया। अब तकलीफ का एक ही टॉपिक बचा है, वो है वन वन फाइव। उसके बाद तकलीफें नहीं है, तो जो तकलीफों वाली चीजें हैं वो पहले करके खत्म करो। तो 115 को तुमने दिया कम से कम आठ घंटे। 115 एक ऐसा स्टैंडर्ड है जो आपको कभी सेटिस्फाई करेगा ही नहीं, है ना, है ना, सेटिस्फाई नहीं करेगा ना। आपको लगेगा यार मैं इसमें तो क्वेश्चन क्या इंपॉर्टेंट, मेरे लिए तो सब इंपॉर्टेंट लग रहा है, फिर भी मैंने इसमें ज्यादा क्वेश्चंस निकाले हैं 115 में, मस्ट डू क्वेश्चंस वो जरूर करके जाना। बट इसका मतलब ये नहीं कि बाकी तुम छोड़ के जाओ, तुम बाकी भी अपने हिसाब से रेफर जरूर करना। जिन बच्चों के पास मेरा चार्ट बुक है ना, वो आपको बहुत काम आएगा 115 में, और सभी टॉपिक्स में मेरा चार्ट बुक बहुत काम आने वाला है। और अभी चार्ट बुक का गिव अवे चल रहा है, डेढ़ सौ रुपए के आसपास कुछ अवेलेबल है, वन फिफ्टी के आसपास या टू हंड्रेड के आसपास अवेलेबल है। तुम चाहो तो इमीडिएटली ऑर्डर भी कर सकते हो। ये पर्टिकुलर जितने भी पॉइंट्स हैं, इवन जो छोटे छोटे आपके इंडिया से, आप चार्ट बुक से भी इमीडिएट कवर कर सकते हो और डायरेक्टली फिर उसके क्वेश्चन रेफर कर लेना, ये भी कर सकते हो, ठीक है। अब आते हैं, तुम्हारा 115 हो गया, फिर तुम उठाओ स्पेशल इंडियस को। मैं तो बोल रहा हूं अभी भी तुम असेट बेस्ड कैटेगरी को मत उठाओ यार, तुम इसमें प्रो हो। अगर सिर्फ 116 और 36 छोड़ दो तो तुम्हें सब आता है अच्छे से, ठीक है। तो पहले स्पेशल इंडियस को उठाओ, जिसमें ये सारे के सारे स्पेशल इंडियस है, सारे के सारे स्पेशल इंडिया से इनको उठाओ, लगभग चौदह घंटे में तुम इसको कंप्लीट करो। और फिर तुम उठाओ असेट बेस्ड कैटेगरी। अब तुम में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो मुझसे ये चीज में एग्री नहीं कर रहे होंगे कि नहीं sir first topic financial instrument कैसे उठा लें, हमारा कॉन्फिडेंस खराब हो जाएगा। तो मैं उन लोगों को कहना चाहूंगा कि ठीक है, तुम एक काम करो, अगर ऐसा है तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट को यहां पर लेके आओ और इस वाले टॉपिक को ऊपर रिप्लेस कर दो, सिर्फ इतना चेंज कर देना अगर लगे तो। पर मेरा रिकमेंडेशन है कि ऐसा चलोगे तो तुम सब कुछ कवर कर पाओगे, नहीं तो लास्ट लास्ट तक तुम्हारी एनर्जी कम हो जाएगी और तुम कुछ शॉर्टकट लेने की कोशिश करोगे। और यहां पर अगर तुमने शॉर्टकट ले भी लिया एसेट बेस के साथ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम प्रो हो, तुम प्रो हो, हो जाएगा, ठीक है। इसमें मैक्स टू मैक्स क्या करना, पहले वन वन सिक्स उठा, उठा लेना, पहले वन वन सिक्स उठा लेना, फिर बाद में बाकी के उठाना अगर तुम्हें डर है तो, ठीक है। और लास्ट में तुम्हारी कैटेगरी आती है जिसमें इंड 101 तुम्हें करना है। एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अभी बिल्कुल नया नया ताजा ताजा एक लेक्चर डाला है, वो देख लेना, यूट्यूब पर अवेलेबल है। Professional ethical duty of chartered accountant 5 mark का आएगा ही आएगा, इसका लेक्चर भी रवि सर ने यूट्यूब पे मेरे चैनल पे डाल दिया है। और अकाउंटिंग एंड टेक्नोलॉजी चैप्टर, इसका भी दो ही लेक्चर है पवन गांवकर सर के, वो भी डाल दिए हैं। तो ये सारी चीजें आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएगा, ठीक है ना। तो लास्ट के आपको 8 घंटे यहां देने, लगभग लगभग जो मैंने आपका प्लानर बनाया है वो 83 से 85 आवर्स का बनाया है। अगर तुम 10 घंटे भी fr को दिन में देते हो तो तुम्हारा आराम से साढ़े आठ दिनों में, 8 से साढ़े आठ दिनों में आराम से कवर हो जाएगा with solving and question reading and question discussion, ठीक है। अब कुछ बातों पर ध्यान रखना, मैंने पहले तुम्हें पहले ही बोला कि भाई आरटीपी और एमटीपी हर एक टॉपिक के साथ साथ करते जाओगे तो बेटर रहेगा। एक दो एक दो क्वेश्चन हर टॉपिक के सॉल्व करना, बिजनेस कॉम्बिनेशन कंसोलिडेशन का मैं समझ सकता हूं, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का समझ सकता हूं, वहां ज्यादा क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। अब तुम सॉल्विंग की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। इसके अलावा मस्ट डू क्वेश्चंस का पीडीएफ ऑलरेडी दे दिया है, तुम्हें मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, ये लिंक ये वाला है, ये भी क्लिकेबल है, चाहे क्लिक करोगे तो मिल जाएगा। इस लिंक को जैसे क्लिक करोगे ना, ठीक है ना, इस लिंक को जैसे ही क्लिक करोगे, मेरे में क्लिक नहीं हो रहा क्योंकि मेरा अभी ये आईपैड खुला हुआ है, पर ये क्लिकेबल है, ये पीडीएफ फाइल में जैसे ही क्लिक करोगे तो तुम्हें मस्ट डू क्वेश्चंस की लिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। Case scenario based MCQs RTP और एमटीपी में कुल मिला के 5 आए हैं, 5 केस सिनेरियो बेस्ड आए हैं, जरूर देख के जाना। हालांकि इसका सेशन, इसका 90 मिनट्स का सेशन मैंने प्लान किया है 25 मार्च को, अगर हो सके तो वो रेफर जरूर कर लेना, आपको एक आइडिया लग जाएगा। Extra case study case scenario अगर समय मिले तो मैंने ऑलरेडी पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया है, इसी लिंक के अंदर पीडीएफ उसमें प्रोवाइड कर दिया है। 45 से 50 केस स्टडीज हैं, केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं मार्क करवा दूंगा और मैं कुछ क्वेश्चन, मैं कुछ केस सिनेरियोज की वो भी लेके आऊंगा, क्या बोलते हैं, वीडियोस भी लेके आऊंगा, तुम कर सकते हो रेफर। अगर तुम लोगों को लगता है कुछ कुछ टॉपिक देखते वक्त, जैसे इनमें से कुछ टॉपिक है 116 या 36, या इनमें से कोई स्पेशल इंडेक्स में से बिजनेस कॉम्बिनेशन है या कुछ है 115 है, अगर कहीं लगता है कि सर हम अटक रहे हैं, हमें ना, हमें स्टार्ट चाहिए, ठीक है ना, होता ना सर सब्जेक्ट शुरू करना है, स्टार्ट चाहिए, समझ नहीं आ रहा कहां से स्टार्ट करूं, मैंने आपको एक सीक्वेंस दे दिया है, अब सर खुद से स्टार्ट करूं ना, मजा नहीं आ रहा है सर, एक, एक किक नहीं मिल रहा है। मेरा मिशन संभव का रिवीजन लेक्चर्स का प्लेलिस्ट मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, प्लेलिस्ट में जाके वहां से शुरू कर लेना, सीक्वेंस ये वाला फॉलो करना, पर प्लेलिस्ट में जाके तुम स्टार्ट कर देना। आई मेरी बात समझ में? प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख लेना। तो जो जो टॉपिक के अंदर तुम कॉन्फिडेंट नहीं हो, जो जो टॉपिक के अंदर कॉन्फिडेंट नहीं हो, उस टॉपिक के लिए तुम मिशन संभव के रिवीजन लेक्चर्स देख सकते हो, आसानी से हो जाएगा, इतना गारंटी दे रहा हूं कि सब कुछ कवर हो जाएगा वहां से, ठीक है। फिर क्या करना है sir, audio revision. Audio revision मैं अपनी तरफ से प्रोवाइड कर रहा हूं, फ्री में है, कुछ भी खास नहीं है, खास नहीं है मतलब 5-10 मिनट के हैं, टेंशन मत लेना, आराम से कुछ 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 टॉपिक्स आराम से निपटा सकते हो लास्ट में ऑडियो रिवीजन के थ्रू। और लास्ट में आपको ये वाला जो लिंक है ये अपने पास सेव रखना है, ये लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, बहुत काम का लिंक है, उसके अंदर आपको audio revision, master problems, case scenario based MCQs और जो न्यू इंट्रोड्यूस टॉपिक हुए उनके उनके नोट्स, वो सब चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएगा, ठीक है। सो ये चीजों हैं, इस चीजों के हिसाब से आप फॉलो करो। 8 से 9 दिन के अंदर आराम से fr ढंग से हो सकता है। 8 से 9 दिन अगर मैं बोल रहा हूं तो मैं नौ ऐसे नहीं बोल रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं 85 आवर्स की स्ट्रेटेजी बनाओ। अब 85 आवर्स की अगर आप स्ट्रेटेजी बना रहे हो तो अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से आपको ये मैनेज करना है, ठीक है।
अगर इसके अलावा और कुछ लगता है आपको, अगर आपको कोई और क्वेरी है तो आप कमेंट में पोस्ट कर दो, आपकी मैं Queries पढ़ूंगा, उस पर रिप्लाई करूंगा, जरूरत लगी तो वीडियो बना दूंगा, ठीक है। यहां तक आ गए हो, अगर लेक्चर पूरा देख लिया है तो प्लीज एक छोटा सा लाइक बनता है, है ना, एक बार करना, दो बार मत करना, एक बार लाइक बनता है। और अगर सही लगे तो यूट्यूब को सब्सक्राइब कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एग्जाम खत्म होने के बाद अनसब्सक्राइब कर लेना, रिजल्ट आने के बाद अनसब्सक्राइब कर लेना, क्या फर्क पड़ता है, है ना। और Telegram का लिंक भी दिया है, उसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उसी में आप, मैं इसीलिए वो ज्वाइन करने को बोल रहा हूं क्योंकि उसमें हमेशा आप अपडेटेड रहोगे एटलीस्ट एग्जाम तक, ठीक है। So guys thank you so much, सारी चीजें हो चुकी है, सारे लेक्चर्स मैंने डाल दिए हैं, बस आपको मेहनत करनी है, ठीक है। और आप लोगों के लिए मैं बहुत मेहनत कर रहा हूं, मैं तो बहुत जोश में मेहनत कर रहा हूं और मैं बहुत एक्साइटेड हूं मई 24 एग्जाम के लिए। तो मुझे बिलीव है कि आप भी बहुत एक्साइटेड हो, आप भी मुझसे ज्यादा ही मेहनत कर रहे होगे, है ना। और आप तो अपने लिए कर रहे हो यार, मुझसे ज्यादा ही करोगे definitely. So guys all the very best, and इस बार ना तोड़ के आना है यार, इस बार सच में तोड़ के आना है। करोगे कि नहीं करोगे मुझे जरूर कमेंट में बताना कि इस बार पूरे एग्जाम को तोड़ के आना है, आईसीएआई को करारा जवाब दे के आना है कि भाई पोस्टपोन नहीं भी करोगे तो कोई बात नहीं, मैं तो पास हो जाऊंगा। अगर ये एटीट्यूड रखोगे तो जरूर अच्छा पढ़ाई कर पाओगे और पास भी हो जाओगे। कमेंट में जरूर बताना कि ऐसा हो करोगे कि नहीं करोगे। Thanks a lot guys for watching this video. बने रहिएगा मेरे साथ, आपका साथ बिल्कुल नहीं छोड़ेगा आपका भाई CA Jai Chawla. Thanks a lot.